बहुत ही जल्द हम लोग मध्य प्रदेश के अंदर अभी सीएम का भी घेराव करने वाले, इसमें आप आइएगा देखिएगा। और हमारा एजेंडा है कि भाई किसी प्रकार से भी जो एक्चुअल में जिनको पक्के मकान होने चाहिए उनको मकान मिले। देखिए, बीएसपी के पास वोट परसेंटेज था वो ख़त्म हो चुका है, सिर्फ उसके पास एक एजेंडा बचा है, हिंदू हिंदू करके वो वोट ले ले। जिस ये इनकी चाल अब सक्सेस होने वाली नहीं है। पाखंडी अपने पाखंड को बढ़ाने के लिए हिंदुत्व का चोला ओढ़े हुए है, वो पाखंडी अपने भाई को नहीं सुधार सका तो मध्य प्रदेश को क्या सुधारेगा। हम इसी पे काम कर रहे हैं।
दोस्तों नमस्कार, मैं विकास, आप देख रहे हैं justice tv India और इस समय मैं श्री फोर्ट ऑडिटोरियम में मौजूद हूं और भीम आर्मी के सुनील आस्ते जी मेरे साथ मौजूद हैं। आपने तमाम टीवी डिबेट में उनको देखा होगा, लगातार वो भीम आर्मी और आज़ाद समाज पार्टी का पक्ष रखते रहते हैं। या अभी मध्य प्रदेश में जो आंदोलन हुआ था, बड़ा आंदोलन, उसमें अहम भूमिका सुनील आस्ते जी ने निभाई थी। क्या कहेंगे, भीम आर्मी का जो ग्राफ है मध्य प्रदेश में बढ़ता जा रहा है, क्या कर रहे हैं ऐसा?
देखिए, मध्य प्रदेश में भीम आर्मी शुरू से बड़ा हुआ है। मैं शेखर भाई के साथ शुरू से काम कर रहा हूँ और भीम आर्मी मध्य प्रदेश ने इतने बड़े बड़े आंदोलन किए, चाहे आप शिवपुरी का भावखेड़े का जो हाँ अभिषेक रोशनी वाला बच्चों वाला केस देख लो, चाहे आप नेमा और हत्याकांड देख लो, चाहे आप ओबीसी के लिए देख लो जो 2 जनवरी का, चाहे आप 12 फरवरी का देख लो, आप चाहे 2 अप्रैल का देख लो, तो मध्य प्रदेश नंबर 1 रहा है देश के अंदर।
अभिषेक रोशनी वाला।
तो बहुत ही जल्द हम लोग मध्य प्रदेश के अंदर अभी सीएम का भी घेराव करने वाले, इसमें आप आइएगा देखिएगा कि किस प्रकार से हम कच्चे मकानों के लिए आंदोलन कर रहे हैं। पूरे देश के अंदर सबसे ज़्यादा कच्चे मकान मध्य प्रदेश के अंदर है, मुझे नहीं पता, लेकिन हम लोग पक्के मकान बनाने की मुहिम चला रहे हैं हम लोग। और हमारा एजेंडा है कि भाई किसी प्रकार से भी जो एक्चुअल में जिनको पक्के मकान होने चाहिए उनको मकान मिले।
लेकिन क्या लगता है अभी जो चंद्रशेखर जी ने बड़ी घोषणा की है कि मध्य प्रदेश में भी हम लोग सत्ता में आ रहे हैं, तो कैसे लग रहा है कि Bjp है एक तरफ जो कि जोड़ तोड़ साम दाम दंड भेद हर तरीके से अपनी सत्ता कायम करना चाहती है, वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस है और बीएसपी का भी एक बड़ा वोट परसेंटेज है वहां पर, तो ऐसे में आजाद समाज पार्टी किस तरीके से खड़ी हो पाएगी?
तो देखिए, बीएसपी के पास वोट परसेंटेज था वो ख़त्म हो चुका है। और क्यों हुआ है कि भाई आप देख सकते हैं कि चाहे ओबीसी के आरक्षण की बात तो चुप रहते हैं वो लोग हैं, चाहे आरक्षण खत्म करने की बात हुई 12 फरवरी वाले उसमें चुप रहे। तो मध्य प्रदेश के अंदर आज़ाद समाज पार्टी का बढ़ता हुआ ग्राफ ये इंगित कर चुका है कि मध्य प्रदेश के अंदर हम सत्ता में हिस्सेदारी होने वाली है हमारे विधायक निकलेंगे वहाँ से। और मध्य प्रदेश के अंदर आज़ाद समाज पार्टी का पहला विधायक निकल कर जिस प्रकार से हम लोग सड़कों पर आवाज़ उठाते हैं उसी प्रकार से हमारी आवाज़ विधानसभा लोकसभा में भी गूंजने वाली है। इस क्यों गूंजने वाली है कि मध्य प्रदेश की जनता परेशान है, वहाँ पर जो बेरोजगारी चरम सीमा पर है। अभी पेशा एक्ट कानून हो जो उसमें भर्तियाँ हुई उसके अंदर मध्य प्रदेश के अंदर आप देखना, शायद मेन स्ट्रीम मीडिया इसको नहीं दिखा रहा है, लेकिन आप देखना इसको कि मध्य प्रदेश के अंदर सरकार से जुड़े हुए लोगों की नियुक्तियाँ हो रही हैं। वहाँ पर जो सरकार से जो लोग जुड़े हैं उनको सरकार अपने यहाँ पर नौकरी पर रख रही है, और जो एक्चुअल में जो मेरिटधारी लोग हैं जिनको नौकरी मिलना चाहिए उनको नहीं मिल रही है। तो सरकार एक बड़ा एक बड़ा एक घोटाला कर रही है, उसको लेकर भी हम लोग काफ़ी सक्रिय हैं और हमारा लगातार सीएम के खिलाफ आंदोलन जारी है। और देखना आप कि मध्य प्रदेश के सरकार पलटेगी और वहाँ पर हम लोग सत्ता में आएंगे।
अच्छा, कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि जो मध्य प्रदेश में जो आंदोलन हुआ था, चंद्रशेखर जी ने जो किया आंदोलन, उसमें बोल रहे थे आज़ाद समाज पार्टी या भीम आर्मी के कार्यकर्ता कम और अदर लोग ज़्यादा थे। ये
किसने कहा? किसने कहा? आप देख सकते हैं वीडियो में, सभी के ऊपर सर पर टोपी लगी थी, झंडा था हाथ के अंदर आज़ाद समाज पार्टी का। पूरे लोग भीम आर्मी, आज़ाद समाज पार्टी और बहुजन समाज के लोग थे और एक ही नारा था कि आरक्षण जिंदाबाद। और आप देखना कि इतिहास में पहली बार जम्बूरी मैदान वाहनों से भर चुका था। आज तक ये काम कोई नहीं कर पाया। और जनता से हमारा दशहरा मैदान, यहाँ तक कि मतलब 1 से 1:30 बजे के बीच में तो पुलिस ने हमारे लोगों को रोक लिया बाहर। जितने लोग वहाँ पर थे उससे ज़्यादा लोगों को रोक रखा था रास्ते पे। सरकार बेहोश हो गई थी कि सरकार को होश नहीं आता कि भाई क्या करें, ये पब्लिक कहाँ से आ गई इतनी। तो बढ़ता हुआ ग्राफ आज़ाद समाज पार्टी का ये तय कर चुका है कि मध्य प्रदेश के अंदर अब सरकार बनेगी आज़ाद समाज पार्टी के लोगों की, भीम आर्मी के लोगों की, और सत्ता में आएंगे हम लोग।
लेकिन
कैसे सरकार बनाएंगे अगर जब मध्य प्रदेश की धरती से हिंदुत्व का जो एजेंडा है वो बहुत ज़्यादा शोर मचा रहा है, कैसे लड़ेंगे इस?
देखिए, सरकार की एक मोनोपॉलिसी है, सरकार के पास में काम दिखाने का एजेंडा नहीं है। वो सरकार के पास में जनता के पास जा रही है। अभी उनकी एक विकास यात्रा निकल रही थी तो सरकार को लोगों ने टारगेट किया और सरकार से पूछा कि भाई ये काय की विकास यात्रा है, तो सिर्फ उसके पास एक एजेंडा बचा, हिंदू हिंदू करके वो वोट ले ले।
लेकिन असरदार है ना, लोगों में असर भी।
जिस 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 प्रकार से उत्तर प्रदेश के अंदर हिंदू हिंदू करके वोट लेने का काम हुआ, उसी प्रकार से मध्य प्रदेश के अंदर ये शिवराज सिंह चौहान चाल चल रहे हैं और ये चाल इनकी चाल अब सक्सेस होने वाली नहीं है। आप उठा के देखना इतिहास के पन्नों में कि जब जब हिंदू राष्ट्र की बात उठी है तब तब सरकार ने औंधे मुँह की खाई है।
समय बहुत कम है, कैसे जगा पाएंगे लोगों को?
क्या
समय बहुत कम है, हिंदुत्व के जाल से कैसे बचा पाएंगे?
देखिए, इसलिए तो हम लोग पाखंडी बाबा का को नकाब से उजागर करने जा रहे हैं 17 मार्च को। हम इसलिए तो जा रहे हैं भाई, वहाँ से सनातन की बात उठी है कि भाई सनातन खैर ठीक अच्छी बात, सनातन मानो आप, लेकिन ये बात कहाँ की कि भाई कि 4 बच्चे पैदा कीजिए, 2 बच्चे राम के, 2 बच्चे काम के, ये भाई कहाँ का नारा है? तो पाखंडी अपने पाखंड को बढ़ाने के लिए हिंदुत्व का चोला ओढ़े हुए, वो एक रॉन्ग नंबर है और जनता इस पे आएगी नहीं मध्य प्रदेश की।
आप उन्हें पाखंडी कह रहे हैं, जबकि वो तो कह रहे हैं हम चमत्कारी बाबा हैं, अखंड भारत बनाएंगे और हिंदू राष्ट्र।
एक चमत्कारी बाबा अपने भाई को नहीं सुधार सका, वो समाज को क्या सुधारेगा भाई, बताओ मुझे। एक उसका भाई गली के गुंडे, 2 कौड़ी के गुंडे जैसा जाकर तमंचा ले रहा है शराब पीकर, हैं, और एक तरफ आप कह रहे हो कि भाई हम सनातन की बात कर रहे हैं, हिंदुत्व की बात कर रहे हैं, हम समाज को सुधारने की बात कर रहे हैं। वो पाखंडी अपने भाई को नहीं सुधार सका तो मध्य प्रदेश को क्या सुधारेगा? हम इसी पे काम कर रहे हैं और ऐसे पाखंडवाद को भी हम उजागर करने का काम करेंगे। Okay, welcome.
तो ये हमारे साथ सुनील आस्ते जी मौजूद थे। मध्य प्रदेश में एक बड़ी लड़ाई आज़ाद समाज पार्टी और भीम आर्मी के माध्यम से लड़ रहे हैं और आने वाले वक्त में 17 मार्च को भी एक बड़ा आंदोलन लेकर ये लोग पाखंडवाद और जो मनुवाद है देश में, उसके खिलाफ लगातार ये लोग लड़ रहे हैं और आने वाले वक्त में सत्ता पर भी कायम होने का दावा कर रहे हैं। तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए justice tv India.